हर्याणा के खिलाडी देश और विदेश में अपने दमखम खूब दिखा रही हैं अब एक बार फिर हर्याणा के छोरे ने प्रदेश का नाम फिर से रोशन किया है 36 गड में आयोजित नेशनल पावर लिफ्टिंग प्रत्योगीता में हर्याणा के छोरे करमवीर ने गोल्ड मेडल जीत कर प्रदेश के साथ अपने गाउं का नाम भी रोशन किया है करमवीर होडल के गाउं बंचारी के रहने वाले हैं वहीं मेडल जीत कर गाउं में पहुचने पर परिजनों और ग्रामीडों ने फूल मालाओं और ढोल लगाणों से उनका स्वागत किया इस मोके पर करमवीर ने बताया कि उन्होंने ये गोल्ड 597 किलोग्राम वेट में हासिल किया है उन्होंने पलवल के कोच युगेश के नित्रित्व में महाकाल अकडमी में ट्रेनिंग ली वहीं उन्होंने अपनी जीत के शिरे अपने पेता को दिया करमवीर ने बताया कि वह आगे भी अपनी मेहनत से अने प्रतेयुगिताओं में हिस्सा लेकर मेडल हासिल कर अपने गाओं वाजिले का नाम रोशन करेंगे तो कितने लोगों ने भाग लिया था उसमें लगबग तो आपने की क्या पोजिशन रही है तो आपने इससे पहले किसको देना चाहोगे वो कौन है और यह लड़का बढ़ाई होनहार बहुत अच्छा लड़का है इसने पहले से टेट लीवल की विजो प्रतियोगता वल्लवगड के अंदर हुई थी उसमें भी इसने गोल्ड मेडल लिया था अब यह 36 लड़के अंदर ओल इंडिया लेवल पर जो प्रतियोगता हुई है उसमें यह 570 किलोग्राम वर्ग में जो है फस्ट आया है और हमारे गाव में तो पहले भी इस टाइब की पिटती वहाँ रही हुए हमारे बादाम को साब वेट लिप्टिंग के कोच हुए हैं तो उनसे ही मोटिवेट होकर के इस लड़के ने भी जो है वेट गाव के अंदर यह गए हैं बहुत अच्छा गाव में खुशी का माहुल है और आने वाली जो पीडी है वो भी सिक्षा लेगी और आने वाले टाइम में और बच्चे इसी टाइब के गेमों में निकलेंगे यहां से बॉक्सिंग में वाली बॉल में यह गाव खेलों के लि पर बलाव गड़ में आयूजित पावर लिफ्टिंग प्रतोगीता में गोल्ड मेल हासिल किया था और अब 36 गड़ में आयूजित नैशनल प्रतोगीता में गोल्ड हासिल कर फिर एक और बार अपने गावं का नाम रौशन किया होडल से हरिम भारदवाच पंजाब के सरी हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन् वाद आपश्न नए ये घूर काण़ मिवर बेल आपशिकेशन के लिए हमारे आपर आपशन के लिए बादुक प्यादा से भीडियो फेस्ट लिए नए भीडियो फेस्टा शुड़े हैं।